भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं या टीजीटी, पीजीटी, डीएसएसबी, केवीएस में फॉर्म डाले हैं तो ये ऑडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल सिद्ध होगा, क्योंकि किसी काम को करते हुए आप सुन के बहुत सारे प्रश्न एक साथ तैयार कर सकते हैं। चलिए आज जानते हैं कुछ प्रश्नों को। मुद्रा राक्षस नाटक का नायक कौन है? मुद्रा राक्षस नाटक है और इसका नायक कौन है? तो चाणक्य। मुद्रा राक्षस नाटक का नायक चाणक्य है। नेक्स्ट है, सिंदूर की होली किसकी रचना है? तो लक्ष्मी नारायण मिश्र का नाटक है। लक्ष्मी नारायण मिश्र का नाटक है सिंदूर की होली। भारतेंदु हरिश्चंद्र कृत कौन सा नाटक अनुदित है? तो विद्या सुंदर नाटक जो है वह अनुदित है। भारतेंदु हरिश्चंद्र के अनुदित नाटक कुछ इस प्रकार है। तो मुद्रा राक्षस जो विशाख दत्त द्वारा कृत है, कर्पूर मंजरी, धनंजय विजय और पाखंड विडंबन, विद्या सुंदर, ये सारी भारतेंदु हरिश्चंद्र की अनुदित नाटक हैं। भारतेंदु जी ने किस नाट्यकृति की रचना एक रात में की थी? भारतेंदु जी ने किस नाट्यकृति की रचना एक रात में की थी? तो अंधेरी नगरी की रचना एक रात में की थी। भारत दुर्दशा नाटक के रचनाकार कौन हैं? तो भारतेंदु हरिश्चंद्र हैं। वैदिक हिंसा हिंसा न भवत किस नाटक यह नाटक किसने लिखा है? तो भारतेंदु हरिश्चंद्र ने लिखा है। भारत दुर्दशा के रचनाकार कौन हैं? तो भारतेंदु हरिश्चंद्र हैं। यह टीजीटी परीक्षा 2016 में पूछा गया प्रश्न है। रत्नावली नाटक किस भाषा से हिंदी में अनुवादित नाटक है? तो संस्कृत। रत्नावली नाटक जो है वो संस्कृत में थी, फिर हिंदी में अनुवादित की गई है। नेक्स्ट है, पांचवें पैगंबर नाटक के लेखक कौन हैं? तो भारतेंदु हरिश्चंद्र हैं। पांचवें पैगंबर नाटक के लेखक हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र। यह दिल्ली केंद्रीय परीक्षा पीजीटी परीक्षा 2015 में पूछा गया प्रश्न है। भारतेंदु जी ने किस नाटक में अभिनय किया था? तो जानकी मंगल नाटक में और सत्य हरिश्चंद्र में, दोनों में अभिनय किया था। नेक्स्ट है, हिंदी का प्रथम दुखांत नाटक कौन सा है? तो रणधीर प्रेम मोहिनी है हिंदी का प्रथम दुखांत नाटक। रणधीर प्रेम मोहिनी हिंदी का प्रथम दुखांत नाटक है। संयोगिता स्वयंवर ना, नामक नाटक के रचयिता कौन है? तो श्रीनिवास दास हैं। संयोगिता स्वयंवर नाटक के रचयिता कौन है? तो श्रीनिवास दास हैं। श्रीनिवास दास का उपन्यास है परीक्षा गुरु। श्रीनिवास दास का उपन्यास है परीक्षा गुरु, जिसका समय है अठारह सौ बयासी ईस्वी। परीक्षा गुरु का समय क्या है? तो अठारह सौ बयासी ईस्वी है। और लाला श्रीनिवास दास का नाटक है तप्ता, संवरण, रणधीर प्रेम मोहिनी तथा प्रहलाद चरित्र।
संपादन इन्होंने किया था सदादर्श पत्रिका का। लाला श्रीनिवास दास ने सदादर्श पत्रिका का संपादन किया था। नेक्स्ट है, संयोगिता स्वयंवर है, क्या है? या नाटक है, कहानी है या उपन्यास है? संयोगिता स्वयंवर नाटक है। श्रीनिवास दास द्वारा रचित नाटक कौन सा है? तो संयोगिता स्वयंवर है। नेक्स्ट है, श्रृंगार और वीर रस प्रधान नाटक कौन सा है? तो मयंक मंजरी है। श्रृंगार और वीर रस प्रधान नाटक है मयंक मंजरी। चौ, चौपट चपेट नाटक के लेखक कौन है? तो किशोरीलाल गोस्वामी हैं। चौपट चपेट नाटक के लेखक हैं किशोरीलाल गोस्वामी। हानुस नाटक के रचनाकार कौन है? तो भीष्म साहनी है। आठवां सर्ग किस विधा की पुस्तक है? तो नाटक है। आठवां सर्ग नाटक है और यह सुरेंद्र वर्मा का नाटक है। सुरेंद्र वर्मा का नाटक आठवां सर्ग है और यह नाटक विधा है। नेक्स्ट है, हानुस ना, नाटक के रचनाकार कौन है? तो ये हैं भीष्म साहनी। हानुस नाटक के रचनाकार भीष्म साहनी हैं। नेक्स्ट है, कबीरा खड़ा बाजार में नाटक के रचयिता कौन है? तो भीष्म साहनी है। कबीरा खड़ा बाजार में नाटक के रचनाकार कौन है? तो भीष्म साहनी है। स्वर्ग की झलक व अंधी गली के लेखक कौन है? तो उपेंद्रनाथ अश्क। स्वर्ग की झलक अंधी गली के लेखक हैं उपेंद्रनाथ अश्क। उपेंद्रनाथ अश्क के चर्चित नाटक, उपेंद्रनाथ अश्क ने कौन से चर्चित नाटक लिखे हैं उसको इस जानते हैं। छठा बेटा, उड़ान, जय पराजय, कैद और भंवर। उपेंद्रनाथ उपेंद्रनाथ अश्क के चर्चित नाटक हैं छठा बेटा, उड़ान, जय पराजय, कैद और भंवर। विश्वामित्र नाटक के लेखक कौन हैं? तो उदय शंकर भट्ट हैं। विश्वामित्र नाटक के लेखक उदय शंकर भट्ट हैं। नेक्स्ट है, गोविंद वल्लभ पंत के नाटक कौन से हैं? तो गोविंद वल्लभ पंत पंत के नाटक हैं राजमुकुट, ययाति, अंगूर की बेटी, आत्मदीप। ये सारे गोविंद वल्लभ पंत के नाटक हैं। उदय शंकर भट्ट के प्रमुख नाटक इस प्रकार हैं: विक्रमादित्य, मुक्तिपथ, दाहर या सिंध पतन, राधा, विद्रोहिणी अम्बा, मत्स्यगंधा, अशोक वंदनी। ये सारे उदय शंकर भट्ट के प्रमुख नाटक हैं। नेक्स्ट है, चरणदास चोर किसकी नाट्यकृति है? तो हबीब हबीब तनवीर की। चरणदास चोर किसकी नाट्यकृति है? हबीब तनवीर की नाट्यकृति है। हबीब तनवीर का पहला नाटक आगरा बाजार है। हबीब तनवीर का पहला नाटक आगरा बाजार है। नेक्स्ट है, तनवीर को थिएटर का विश्वकोश कहा जाता है। तनवीर को क्या कहा जाता है? तो थिएटर का विश्वकोश कहा जाता है। लहरों के राजहंस के नाटककार कौन है? तो मोहन राकेश है। मोहन राकेश लहरों के राजहंस के नाटककार हैं। लहरों के राजहंस उन्नीस ईस्वी में मोहन राकेश के द्वारा लिखा गया नाटक है और मोहन राकेश का और नाटक इस प्रकार है। तो आषाढ़ का एक दिन, जिसका समय है उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी, आधे अधूरे उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी, विष्णु प्रभाकर के प्रमुख नाटक, विष्णु प्रभाकर के प्रमुख नाटक जानते हैं आइए। तो डॉक्टर है जिसका समय है उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी, विष्णु प्रभाकर के नाटक हैं डॉक्टर, जिसका समय है उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी, युगे युगे क्रांति, जिसका समय है उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी, उनहत्तर ईस्वी, उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी, युगे युगे क्रांति। नेक्स्ट है टूटते परिवेश, जिसका समय है उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी, कुहासा और किरण उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी, डरे हुए लोग उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी, बंदिनी उन्नीस सौ उन्यासी ईस्वी, और अब और नहीं, अब और नहीं उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी, सत्ता के आर पार उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी, श्वेत कमल उन्नीस सौ चौरासी आदि विष्णु प्रभाकर के नाटक हैं। विष्णु प्रभाकर के नाटक हैं। फिर से एक बार जानिए विष्णु प्रभाकर के नाटक कौन कौन से हैं। तो डॉक्टर, युगे युगे क्रांति, टूटते परिवेश, कुहासा और किरण, डरे हुए लोग, वंदिनी, अब और नहीं, सत्ता के आर पार, श्वेत कमल, ये सारी रचनाएँ विष्णु प्रभाकर के नाटक हैं। मोहन राकेश प्रयोगशील नाटककार थे। प्रयोगशील नाटककार कौन थे? तो मोहन राकेश थे। आषाढ़ का एक दिन नाटक कालिदास के काल्पनिक जीवन वृत्त पर आधारित है। आषाढ़ का दिन, आषाढ़ का एक दिन नाटक कालिदास के काल्पनिक जीवन वृत्त पर आधारित नाटक है। लहरों के राजहंस का कथानक अश्वघोष की सौरानंद कृति पर आधारित है। लहरों के राजहंस का कथानक अश्वघोष की सौरानंद कृति पर आधारित है। आधे अधूरे नाटक मध्यम वर्ग के पारिवारिक जीवन की समस्या पर आधारित है। नेक्स्ट है आषाढ़ का एक दिन के रचनाकार कौन है? तो मोहन राकेश है। नेक्स्ट है आषाढ़ का एक दिन नामक नाटक के रचयिता कौन है? तो मोहन राकेश हैं। ये कई जगहों पे पूछा गया प्रश्न है। टीजीटी परीक्षा 2016 में और पीजीटी परीक्षा 2016 में पूछा गया यह प्रश्न है। नेक्स्ट है मध्य वर्ग की पारिवारिक समस्या को दर्शाने वाला नाटक कौन सा है? तो आधा अधूरे है। आधे अधूरे मध्यम वर्गीय पारिवारिक समस्या को दर्शाने वाला नाटक है। नेक्स्ट है आधे अधूरे नाटक का मूल प्रतिपाद्य क्या है? तो मूल प्रतिपाद्य है मध्यम वर्गीय परिवार की विसंगति। आधे अधूरे नाटक के पात्र कुछ इस प्रकार हैं। तो महेंद्र नाथ हैं आधे अधूरे नाटक के पात्र। महेंद्र नाथ, सावित्री, विन्नी, किन्नी, जगमोहन, सिंघनिया, जुनेजा, ये सारे आधे अधूरे नाटक के पात्र हैं। एक बार फिर से सुनिए। आधे अधूरे नाटक के पात्र महेंद्र नाथ, सावित्री, बिन्नी, किन्नी, जगमोहन, सिंघनिया और जुनेजा। सिंघनिया नामक पुरुष पात्र का संबंध किस नाटक से है, यह पूछा गया प्रश्न है 2014 में। आधे अधूरे यह सिंघनिया नामक पुरुष का पात्र कौन सा, किस नाटक का है? तो आधे अधूरे नाटक का है। नेक्स्ट है मोहन राकेश। मोहन राकेश का नाटक है आषाढ़ का एक दिन, लहरों के राजहंस, पैरों तले की जमीन। पैरों तले की जमीन, आषाढ़ का एक दिन, लहरों के राजहंस, ये मोहन राकेश के नाटक हैं। नेक्स्ट है अंधा युग से उद्धृत प्रस्तुत कथन किस पात्र का है? मेरी माता ही महानीति की मर्यादा थी, यह धृतराष्ट्र का धृतराष्ट्र का कथन है। यह पूछा गया प्रश्न है असिस्टेंट प्रोफेसर परीक्षा 2014 में पूछा गया प्रश्न है कि अंधा युग से उद्धृत प्रस्तुत कथन किस पात्र का है? मेरी माता ही महानीति की थी मर्यादा थी, यह धृतराष्ट्र का कथन है। अंधा युग नाटक के कथन, अंधा युग नाटक के कुछ कथन इस प्रकार हैं। नरो वा कुंजरो, नरो वा कुंजरो, यह युधिष्ठिर का कथन है। मुझको गल जाने दो, यह धृतराष्ट्र का कथन है। मुझको गल जाने दो, धृतराष्ट्र का कथन है। जय मत कहो वृद्ध, यह कृतवर्मा का कथन है। पता नहीं मेरा मुख भी देखेगी या नहीं, यह युयुत्सु का कथन है। जय हो दुर्योधन की, जय हो गांधारी की, यह किसका कथन है? तो याचक का कथन है। यह सारे कथन अंधा युग नाटक के कथन है। फिर से जानिए कि अंधा युग नाटक के कथन कौन कौन से हैं। तो नरो वा कुंजरो युधिष्ठिर का कथन है। मुझको गल जाने दो धृतराष्ट्र का कथन है। जय मत कहो वृद्ध कृतवर्मा का कथन है। पता नहीं मेरा मुख भी देखेगी या नहीं, यह युयुत्सु का कथन है। जय हो दुर्योधन की, जय हो गांधारी की, याचक का कथन है। नेक्स्ट है महाभारत की कथा पर आधारित नाटक कौन सा है? तो अंधा युग है। अंधा युग का समय है 1955 ईस्वी, महाभारत की कथा पर आधारित है। इसके लेखक धर्मवीर भारती हैं। कोणार्क, कोणार्क जो है वो जगदीश चंद्र माथुर का नाटक है। कोणार्क किसका नाटक है? तो जगदीश चंद्र माथुर का नाटक है। अंधी गली उपेंद्र नाथ अश्क का नाटक है। अंधा युग पांचवा नाटक अंकों में विभक्त है। अंधा युग नाटक पाँच अंकों में विभक्त है। अंधा युग में महाभारत के आठवें, अठारहवें दिन की संध्या से प्रभात तीर्थ में कृष्ण ने देहावास की क्षणों तक की कथा ली गई है। फिर से सुनिए, अंधा युग में महाभारत के अठारहवें दिन की संध्या से प्रभात तीर्थ में कृष्ण के देहावास की क्षणों की तक की कथा ली गई है। नेक्स्ट, अंधा युग एक गीत नाट्य है। अंधा युग कैसा नाटक है? तो गीत नाट्य है और अंधा युग में कुल पाँच अंक है। अंधा युग में कुल पाँच अंक है। अंधा युग का वह कौन सा पात्र है जो अभिशप्त जीवन जीने को बाध्य है? तो वह है अश्वत्थामा। अश्वत्थामा है और यह प्रश्न आया हुआ है प्रोफेसर, असिस्टेंट प्रोफेसर परीक्षा 2021 में पूछा गया प्रश्न है कि अंधा युग का वह कौन सा पात्र है जो अभिशप्त जीवन जीने को बाध्य है? तो अश्वत्थामा है। अंधा युग धर्मवीर भारती द्वारा रचित काव्य नाटक है। अंधा युग धर्मवीर भारती द्वारा रचित काव्य नाटक है और जिसके पात्र है अश्वत्थामा और अश्वत्थामा अभिशप्त जीवन जीने के लिए बाध्य है। अंधा युग नाटक के पात्र, आइए जानते हैं अंधा युग नाटक के पात्र कौन कौन है। तो अश्वत्थामा है, युयुत्सु है, गांधारी, कृतवर्मा, कृपाचार्य, बलराम, धृतराष्ट्र, संजय, दुर्योधन, विदुर, गूंगा भिखारी, कृष्ण आदि अंधा युग नाटक के पात्र हैं। नेक्स्ट है अंधा युग। अंधा युग में कुल पाँच अंक हैं। कितना अंक है? तो पाँच अंक हैं। कुल अंधा युग नाटक में पाँच अंक हैं। प्रथम अंक कौरव नगरी, प्रथम अंक कौरव नगरी, दूसरा अंक पशु का उदय, प्रथम अंक कौरव नगरी, दूसरा अंक पशु का उदय, तीसरा अंक अश्वत्थामा का अर्ध सत्य, तीसरा अंक है जिसका नाम है अश्वत्थामा का अर्ध सत्य, चौथा अंक का नाम है गांधारी का सांप, चौथा अंक में है गांधारी का सांप, पांचवा अंक है विजय का क्रमिक आत्महत्या, विजय का क्रमिक आत्महत्या। अंधा युग नाटक के प्रमुख पात्र हैं युयुत्सु, गूंगा भिखारी, कृतवर्मा, अश्वत्थामा, विदुर, धृतराष्ट्र, युधिष्ठिर, कृपाचार्य, संजय इत्यादि पात्र हैं अंधा युग नाटक के। शारदीया के नाटककार कौन है? तो जगदीश चंद्र माथुर हैं। शारदीया नाटक का नाटक है। शारदीया कौन सी रचना है? तो नाटक विधा है। और शारदीय नाटक के रचनाकार कौन है? तो जगदीश चंद्र माथुर है। शारदीया जिसका समय उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में लिखा गया जगदीश चंद्र माथुर का एक नाटक है।
नेक्स्ट है, कोणार्क नाटक की रचना किसने की? कोणार्क नाटक की रचना जगदीश चंद्र माथुर ने की। कोणार्क नाटक के रचयिता कौन है? यह डीएसएसबी पीजीटी परीक्षा 2021 में पूछा गया प्रश्न है और टीजीटी परीक्षा 2009 में भी पूछा गया यह प्रश्न है कि कोणार्क नाटक की रचना किसने की? तो जगदीश चंद्र माथुर ने की। नेक्स्ट है, प्रभु सत्ता संपन्न शासक वर्ग एवं गरीबी शिल्पी के मध्य संघर्ष कथा को किस नाटक की विषय वस्तु बनाया गया है? तो कोणार्क। कोणार्क में प्रभुसत्ता संपन्न शासक वर्ग एवं गरीब शिल्पी के मध्य संघर्ष कथा को किस कोणार्क नाटक की विषय वस्तु बनाया गया है? नेक्स्ट है, सती चंद्रावली और अमर सिंह राठौर नाटकों की रचना किसने की? तो राधाचरण गोस्वामी ने की। राधाचरण गोस्वामी के नाटक हैं सती चंद्रावली और अमर सिंह राठौर। यह पीजीटी परीक्षा 2010 में पूछा गया प्रश्न है। नेक्स्ट है, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना की नाट्य कृति का नाम क्या है? तो बकरी है। सर्वेश्वर दयाल सक्सेना के नाटक की का नाम है बकरी। यह टीजीटी परीक्षा 2013 में पूछा गया प्रश्न है। सर्वेश्वर दयाल सक्सेना मूलतः कवि हैं। सर्वेश्वर दयाल सक्सेना मूलतः क्या है? तो कवि हैं। और इनका पहला नाटक बकरी व्यंग्यात्मक है और जो 1974 ईस्वी में प्रकाशित। किसकी रचना है? यह कई जगहों पे पूछी गया प्रश्न है, पूछा गया प्रश्न है। बकरी नाटक के रचयिता कौन है? तो यह टीजीटी पुनर्परीक्षा 2004 में पूछा गया प्रश्न है और पीजीटी परीक्षा 2015 में भी पूछा गया प्रश्न है कि बकरी किसकी रचना है? तो सर्वेश्वर दयाल सक्सेना की रचना है बकरी और बकरी नाटक विधा है। शकुंतला नाटक को खड़ी हिंदी बोली में अनुवाद किया गया, किसने किया? तो राजा लक्ष्मण सिंह ने किया। शकुंतला नाटक का खड़ी बोली में अनुवाद किसने किया? तो राजा लक्ष्मण सिंह ने किया। शकुंतला नाटक का हिंदी, शकुंतला नाटक का खड़ी बोली गद्य में अनुवाद राजा लक्ष्मण सिंह ने किया, अठारह सौ इकसठ ईस्वी में किया। और रघुवंश का, जिसका रघुवंश और मेघदूत का भी इन्होंने हिंदी गद्य में अनुवाद किया। रघुवंश का समय है अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी और मेघदूत का समय है अठारह सौ बयासी ईस्वी में हिंदी में गद्य अनुवाद किया। किसने? तो राजा लक्ष्मण सिंह ने किया। नेक्स्ट है, भारतेंदु युग को की केंद्रीय विधा है क्या? तो नाटक। भारतेंदु युग की केंद्रीय विधा है नाटक। भारतेंदु युग की केंद्रीय विधा नाटक है। भारतेंदु युग के लेखकों को नाटक और निबंध में अभूतपूर्व सफलता प्राप्त हुई थी। नहुस नाटक लिखा गया है, किसने लिखा? तो गोपाल चंद्र ने लिखा। नहुस नाटक के लेखक कौन है? तो गोपाल चंद्र हैं। यह टीजीटी परीक्षा 2009 में पूछा गया प्रश्न है। नहुस नाटक के रचनाकार हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र। भारतेंदु हरिश्चंद्र के पिता गोपाल चंद्र गोपाल चंद्र गिरधर दास हैं। भारतेंदु हरिश्चंद्र के अनुसार यह विशुद्ध नाटक रीति को ध्यान में रखकर लिखा गया है। हिंदी का प्रथम मौलिक नाटक है। नहुस। नहुस हिंदी का प्रथम मौलिक नाटक है। नहुस नाटक रचना वर्ष को लेकर इतिहासकारों में क्या है विवाद है। नगेंद्र ने इसे अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की रचना मानते हैं। नेक्स्ट है, नहुस नाटक के रचनाकार कौन है? यह टीजीटी पुनर्परीक्षा 2004 में भी पूछा गया प्रश्न है तो गोपाल चंद्र उर्फ़ गिरधर दास है। नेक्स्ट है, नहुस नाटक के लेखक बाबू गिरधर दास को भारतेंदु हरिश्चंद्र से क्या संबंध था? तो पिता का संबंध था, पिता पुत्र का संबंध था। गिरधर दास कौन थे? तो भारतेंदु हरिश्चंद्र के पिता थे। उत्तर प्रियदर्शी नामक गीत नाट्य के लेखक कौन है? तो अज्ञेय हैं। उत्तर प्रियदर्शी नामक गीत नाट्य के लेखक हैं अज्ञेय। नेक्स्ट है, प्रसन्न राघव किसकी रचना है? प्रसन्न राघव जयदेव की रचना है। प्रसन्न राघव जयदेव की रचना है। पृथ्वीराज की आंखें या शीर्षक के रचयिता कौन है? तो रामकुमार वर्मा है। पृथ्वीराज की आंखें शीर्षक के रचयिता हैं रामकुमार वर्मा। पृथ्वीराज की आंखें शीर्षक एकांकी के रचयिता रामकुमार वर्मा है। ऐतिहासिक आधार पर डॉक्टर रामकुमार वर्मा प्रथम सफल नाटककार थे। नेक्स्ट है, पृथ्वीराज की आंखें एकांकी संग्रह का रचनाकार कौन है? तो रामकुमार वर्मा है। पृथ्वीराज की आंखें एकांकी संग्रह का रचनाकार कौन है? तो रामकुमार वर्मा है। उत्तरायण किसकी कृति है? तो रामकुमार वर्मा की कृति है। उत्तरायण रामकुमार वर्मा की कृति है। निम्नलिखित नाटककारों में ऐतिहासिक नाटककार कौन है? तो यह डॉक्टर रामकुमार वर्मा है। यह पीजीटी परीक्षा 2010 में पूछा गया प्रश्न है। रेल का विकट खेल नाटक के रचनाकार कौन है? रेल का विकट खेल नाटक के रचनाकार हैं बालकृष्ण भट्ट। शिव साधना नाटक है किसकी? तो हरकृष्ण प्रेमी का शिव साधना नाटक है हरकृष्ण प्रेमी का। नेक्स्ट है, हिंदी में समस्या नाटकों के प्रवर्तन का श्रेय किसको दिया गया है? तो लक्ष्मी नारायण मिश्र को दिया गया है। हिंदी में समस्या नाटकों के प्रवर्तन का श्रेय किसको दिया जाता है? तो लक्ष्मी नारायण मिश्र को दिया जाता है। मादा कैक्टस नाटक किसने लिखा है? तो लक्ष्मी नारायण लाल ने लिखा है। मादा कैक्टस नाटक किसने लिखा है? लक्ष्मी नारायण लाल ने लिखा है। लक्ष्मी नारायण लाल ने लिखा है मादा कैक्टस नाटक। नेक्स्ट है, अंधा कुआँ के रचनाकार कौन है? तो मोहन राकेश है। अंधा कुआँ के, अंधा कुआँ के रचनाकार, अंधा कुआँ के रचनाकार हैं doctor Lakshmi Narayan Lal. Sorry friends, फिर से सुनिए, अंधा कुआँ के रचनाकार हैं डॉक्टर लक्ष्मी नारायण लाल। नेक्स्ट है, मिस्टर अभिमन्यु नाटक के रचनाकार कौन है? तो लक्ष्मी नारायण लाल है। मिस्टर अभिमन्यु के रचनाकार कौन है? मिस्टर अभिमन्यु नाटक है और इसके रचनाकार हैं लक्ष्मी नारायण लाल।
अंजो दीदी किस विधा की रचना है? तो अंजो दीदी जो है वह नाटक है। अंजो दीदी नाटक विधा की रचना है और इस विधा के लेखक, इस नाटक के लेखक कौन है? तो उपेंद्र नाथ अस्क हैं। यह नाटक प्रसादोत्तर युग में समस्या प्रधान नाटक रहा है। डॉक्टर नागेंद्र के अनुसार अंजो दीदी उन्नीस सौ चौवन ईस्वी की रचना है। नेक्स्ट है उपेंद्र नाथ अस्क के प्रमुख नाटक। आइए जानते हैं उपेंद्र नाथ अस्क के प्रमुख नाटक कौन कौन से हैं। तो लक्ष्मी का स्वागत, स्वर्ग की झलक, छठा बेटा, भंवर, लौटता हुआ दिन, ये सारे नाटक हैं और उपेंद्र नाथ अस्क के नाटक हैं। रस गंधर्व नाटक के रचयिता कौन है? रस गंधर्व नाटक के रचयिता हैं मणि मधुकर। मणि मधुकर यह आश्रम पद्धति पर प्रवक्ता परीक्षा 2012 में पूछा गया प्रश्न है कि रस गंधर्व नाटक के रचयिता कौन है? तो मणि मधुकर हैं। नेक्स्ट है युगे युगे क्रांति के रचनाकार कौन है? तो विष्णु प्रभाकर है। युगे युगे क्रांति के रचनाकार कौन है? तो विष्णु प्रभाकर है। युगे युगे क्रांति विष्णु प्रभाकर के नाटक हैं। नेक्स्ट है डॉक्टर नामक कृति की विधा है नाटक है। डॉक्टर नामक कृति कौन सी विधा की रचना है? तो नाटक है। विष्णु प्रभाकर द्वारा डॉक्टर नामक नाटक मनोवैज्ञानिक सामाजिक नाटक है। डॉक्टर नामक नाटक मनोवैज्ञानिक सामाजिक नाटक है और इस किसका है? तो विष्णु प्रभाकर का है। नेक्स्ट है सफदर सफदर हाशमी को नुक्कड़ नाटक के जनक कहते हैं। सफदर हाशमी को नुक्कड़ नाटक के जनक कहते हैं। नुक्कड़ नाटक के जनक कौन कहलाते हैं? तो सफदर हाशमी। यह हिंदी दिल्ली केंद्रीय विद्यालय पीजीटी परीक्षा 2015 में पूछा गया प्रश्न है। हिंदी का पहला रेडियो नाटक माना जाता है किसको? तो राधा कृष्ण को। हिंदी का पहला रेडियो नाटक माना जाता है राधा कृष्ण को। हिंदी का पहला रेडियो नाटक माना जाता है राधा कृष्ण को। हिंदी का रेडियो नाटक का जन्म उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में हुआ। रेडियो का प्रसारित, रेडियो में प्रकाश, प्रसारित पहला नाटक, रेडियो में प्रसारित पहला हिंदी नाटक आचार्य चतुरसेन शास्त्री लिखित राधा कृष्ण है। नेक्स्ट है पंडित जवाहरलाल नेहरू और ब्रह्मावर्त के पृथु के बीच विलक्षण साम्य किस नाटक में है? तो पहला राजा। यह पीजीटी परीक्षा 2015 में पूछा गया प्रश्न है। दृश्य काव्य की विधा कौन सी है? तो यह नाटक है। दृश्य काव्य की विधा है नाटक। नेक्स्ट है हिंदी में यथार्थवादी एकांकी के जनक कौन है? तो रामकुमार वर्मा है। हिंदी में यथार्थवादी एकांकी के जनक है रामकुमार वर्मा।
राम, आधुनिक एकांकी के जनक माने जाते हैं रामकुमार वर्मा। हिंदी में यथार्थवादी एकांकी के जनक माने जाते हैं रामकुमार वर्मा और आधुनिक एकांकी के जनक माने जाते हैं रामकुमार वर्मा। आप घुमा फिरा के प्रश्न पूछ सकता है। पीजीटी परीक्षा 2009 में पूछा गया प्रश्न है और यह पीजीटी परीक्षा 2004 में और एलटी ग्रेड परीक्षा 2018 में पूछा गया प्रश्न है कि आधुनिक एकांकी के जनक कौन माने जाते हैं, तो इसका उत्तर है रामकुमार वर्मा। तांबे के कीड़े नामक लघु नाटक के लेखक कौन है? तो भुवनेश्वर प्रसाद हैं। भुवनेश्वर प्रसाद हैं तांबे के कीड़े नामक लघु नाटक के लेखक। नेक्स्ट है, कारवा एकांकी के लेखक कौन है? कारवा एकांकी के लेखक जो हैं वो है भुवनेश्वर प्रसाद। भुवनेश्वर प्रसाद हैं कारवा एकांकी के लेखक। रुपया तुम्हें खा गया एकांकी के लेखक कौन है? तो भगवती चरण वर्मा है। भगवती चरण वर्मा का एकांकी है रुपया तुम्हें खा गया। नेक्स्ट है, एक कंठ विस्पाई दुष्यंत कुमार द्वारा रचित काव्य नाटिका है। एक कंठ विस्पाई किसकी रचना है? तो दुष्यंत कुमार की रचना है और यह काव्य नाटिका है। नेक्स्ट है, दुर्गा एकांकी नाटक के रचनाकार हैं कौन? तो उदय शंकर भट्ट। उदय शंकर भट्ट हैं दुर्गा एकांकी नाटक के नाटककार। नेक्स्ट है, प्रकाश और परछाइयाँ किस एकांकीकार की रचना है? तो यह विष्णु प्रभाकर की है। प्रखा, प्रकाश और परछाइयाँ किस एकांकीकार की रचना है? तो विष्णु प्रभाकर की रचना है। नेक्स्ट है, मुद्रा राक्षस द्वारा प्रणीत तिलचट्टा नाटक में तिलचट्टा प्रतीक है किस चीज़ का? तो यौन कुंठाओं का प्रतीक है। नेक्स्ट है, नई कहानी आंदोलन के प्रमुख कहानीकार कौन है? तो मोहन राकेश है। मोहन रा सचेतन कहानी की अवधारणा किस कहानीकार की है? तो यह महीप सिंह की है। महीप सिंह की है। नेक्स्ट है, आप इस तरह सारे प्रश्न तैयार कर सकते हैं और अगर एक बार में आपको समझ में ना आए तो दो तीन बार इस ऑडियो को चला लीजिए, सारे प्रश्न आपको बहुत आसानी से सब तैयार हो जाएंगे। और आपको यह ऑडियो वीडियो कैसा लग रहा है आप कमेंट द्वारा ज़रूर बताएं और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, अपने दोस्तों तक पहुंचा दें, जो लोग तैयारी कर रहे हैं उन तक ये सारे ऑडियो पहुंचा दें। बिल्कुल आपको किसी बुक को पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सारे पूरे सिलेबस के अनुसार हिंदी आपका अगर सब्जेक्ट है तो सारे प्रश्न एक बार दो बार आप ऑडियो चला के आप सुन लीजिए, सारे प्रश्न तैयार हो जाएंगे। तो चलिए आगे हम अपने प्रश्नों की तरफ चलते हैं। आपको कैसा लग रहा है ज़रूर कमेंट द्वारा बताइए। नमक का दरोगा कहानी के लेखक कौन है? तो प्रेमचंद हैं। नमक के दरोगा कहानी के लेखक प्रेमचंद हैं।
नमक का दरोगा कहानी के लेखक प्रेमचंद हैं। सौत प्रेमचंद की पहली कहानी है, जिसका समय है 1915 ईस्वी। सौत 1915 ईस्वी की रचना है और प्रेमचंद की पहली कहानी है। कफन 1936 ईस्वी की अंतिम रचना है और ये कहानी विधा है। पंच परमेश्वर में ग्राम पंचायत के आदर्श को उभारा गया है। पंच परमेश्वर किसकी रचना है? तो यह जयशंकर प्रेमचंद की रचना है। पंच परमेश्वर प्रेमचंद की रचना है और इसमें ग्राम पंचायत के आदर्श को उभारा गया है। नमक का दरोगा में ईमानदारी और बड़े घर की बेटी के संयुक्त परिवार की मर्यादा प्रतिष्ठित की गई है। प्रेमचंद कृत अन्य प्रमुख कहानियाँ इस प्रकार है। तो मिस पद्मा है, मिस पद्मा है, आहुति है, कश्मीरी सेब, दो बहनें, मंत्र, कप्तान साहब, झांकी, दंड, दुर्गा का मंदिर, दूसरी शादी, दो बैलों की कथा, प्रेरणा, जुलूस, घर जमाई, काशी में आगमन, क्रिकेट मैच, आत्माराम आदि इनकी रचनाएँ हैं, कहानियाँ हैं। और बहुत सारे कहानियों को और नाटक, आत्मकथा, रिपोर्ताज सबके शॉर्ट भी बन गए हैं, तो एक बार ज़रूर जुड़ें और शॉर्ट को भी देख लें। सारे वीडियो बन गए हैं और कुछ वीडियो तो ट्रिक द्वारा बनाए हैं, तो उसको भी ज़रूर देखें क्योंकि बहुत आसानी से याद हो जाएंगे। चलिए आगे, प्रेरणा नामक कहानी रचित है किसकी? तो प्रेमचंद द्वारा रचित है और यह टीजीटी परीक्षा 2009 में पूछा गया प्रश्न है। नेक्स्ट है, प्रेमचंद की अंतिम कहानी कौन सी थी? तो कफन है। प्रेमचंद की अंतिम कहानी कफन है, जिसका समय है 1936 ईस्वी। 1936 ईस्वी है कफन का समय। नेक्स्ट है, कौन सी कहानी घटना प्रधान है? तो पंच परमेश्वर है वो जो घटना प्रधान है। पंच परमेश्वर कहानी घटना प्रधान है और यह पीजीटी परीक्षा 2015 में पूछा गया प्रश्न है। झबरा किस कहानी का पात्र है? तो झबरा जो है वह पूस की रात का पात्र है। झबरा प्रेमचंद कृत कहानी पूस की रात का पात्र है। यह कहानी में हल्कू, हल्कू, मुन्नी, सहना एवं झबरा, झबरा हल्कू के कुत्ते का नाम है। नेक्स्ट है, कफन कहानी में घीसू और माधव कफन के पैसे का क्या करते हैं? तो कफन के पैसे का पूड़ियाँ खरीद कर खाते हैं और बोतल भरकर शराब पीते हैं, ये दोनों काम करते हैं। यह पीजीटी परीक्षा 2004 में पूछा गया प्रश्न है। नेक्स्ट है, घीसू और माधव किस कहानी के पात्र हैं? तो यह कफन के पात्र हैं। पीजीटी परीक्षा 2016 में पूछा गया प्रश्न है कि घीसू और माधव किस कहानी के पात्र हैं? तो पीजीटी परीक्षा 2016 में यह पूछा गया प्रश्न है। दामुल का कैदी के लेखक कौन है? तो दामुल के कैदी का, दामुल का कैदी के लेखक हैं प्रेमचंद। यह टीजीटी परीक्षा 2003 में पूछा गया प्रश्न है।
प्रेमचंद की कौन सी कृति अंग्रेज़ों द्वारा जब्त कर ली गई थी? तो वह सोजे वतन थी। सोजे वतन यानी देश की आग। प्रेमचंद की उर्दू कहानियों का यह पहला संग्रह था। 1907 ईस्वी में नवाब राय, घर का नाम धनपत राय था और उनके नाम से वह छपा। अंग्रेज दुनिया का अनमोल रत्न भी शामिल है। पांच कहानियाँ थी मुंशी जी की। सबसे पहली छोटी कहानी जो दुनिया का सबसे अमोल रत्न भी शामिल है। इसके बाद में प्रेमचंद ने प्रेमचंद नाम से कहानी लिखने लगे। सोजे वतन के बाद इन्होंने इन्होंने अपना नाम बदल लिया था। प्रेमचंद की कृति जिसे ब्रिटिश शासक द्वारा जब्त कर लिया गया था, यह भी पूछा गया प्रश्न है, तो सोजे वतन था। प्रेमचंद की कौन सी कृति अंग्रेजों द्वारा जब्त कर ली गई थी, तो सोजे वतन था। यह टीजीटी परीक्षा 2001 में और टीजीटी पुनर्परीक्षा 2004 में पूछा गया प्रश्न है। प्रेमचंद की किस कृति को प्रतिबंधित किया गया था, यह भी पूछा गया प्रश्न है, तो पीजीटी में पूछा गया प्रश्न है, तो सोजे वतन था। प्रेमचंद की किस कृति को प्रतिबंधित किया गया था, तो सोजे वतन था। प्रेमचंद उर्दू के किस नाम से लिखते थे, तो यह नवाब राय से लिखते थे। उर्दू में किस नाम से लिखते थे, तो नवाब राय से नाम से लिखते थे। गुंडा कहानी प्रसाद के किस कहानी संग्रह से संकलित है, तो यह यह इंद्रजाल से इंद्रजाल से संकलित है, इंद्रजाल में संकलित है कहानी, गुंडा कहानी। नेक्स्ट है, प्रसाद की गुंडा कहानी में इतिहास के किस युग का चित्रण है, तो ईस्ट इंडिया कंपनी का समय है। ईस्ट इंडिया कंपनी का समय है। प्रसाद की गुंडा कहानी में इतिहास के किस युग का चित्रण है, यह पूछा गया प्रश्न है पीजीटी परीक्षा 2015 में, तो यह ईस्ट इंडिया कंपनी का समय है। नेक्स्ट है, नारी पात्र मधुलिका का संबंध किस कहानी से है, तो पुरस्कार कहानी से संबंधित है नारी पात्र मधुलिका का संबंध। नेक्स्ट है, अंधेर है दस्यु फिर भी मैं तुमसे प्रेम करती हूँ, यह पंक्ति प्रसाद की किस कहानी से है, तो यह आकाशदीप कहानी से है। नेक्स्ट है, आकाशदीप के प्रमुख पात्र कौन है, तो चंपा और बुद्धगुप्त हैं। आकाशदीप के प्रमुख पात्र चंपा और बुद्धगुप्त हैं। कहानी संग्रह द्वारा ताजमहल की लेखिका कौन है, तो नासिरा शर्मा। कहानी संग्रह दूसरा ताजमहल की लेखिका कौन है, तो नासिरा शर्मा है। नेक्स्ट है, दुलाई वाली किस विधा की रचना है, तो यह कहानी है, दुलाई वाली कहानी विधा है और इसकी लेखिका जो है वो बंग महिला है। राजेंद्र बाला घोष है, इनका ये हिंदी की पहली कहानी लेखिका है। कौन? तो बंग महिला, जिनका नाम है राजेंद्र बाला घोष। नेक्स्ट है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल द्वारा लिखित ग्यारह वर्ष का समय किस विधा की रचना है? तो यह कहानी विधा की रचना है। हिंदी की पहली कहानी लेखिका कौन है? तो बंग महिला है, बंग महिला है जिनका नाम था राजेंद्र बाला घोष। नेक्स्ट है, नया रास्ता कहानी के लेखक कौन है? तो नया रास्ता सुषमा अग्रवाल द्वारा रचित सामाजिक उपन्यास है। नया रास्ता सुषमा अग्रवाल द्वारा रचित सामाजिक उपन्यास है। नेक्स्ट है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल हिंदी का प्रथम कहानी किसे माना, मानते हैं? तो इंदुमती को। किशोरीलाल गोस्वामी की इंदुमती 1900 में प्रकाशित हुई। रामचंद्र शुक्ल ने इसे हिंदी की पहली कहानी माना है। नेक्स्ट है, उसने कहा था कहानी का प्रकाशन किस वर्ष में हुआ था? तो उन्नीस सौ।